हाय फ्रेंड्स, आज हम आपको एक cake से डिफरेंट टाइप्स के cake बनाना सिखाएंगे। इसमें बेसिकली हम लोग क्या करेंगे, एक ही cake को हम लोग अलग-अलग प्रोसेस से डिफरेंट डिफरेंट केक्स बनाएंगे। तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करने से पहले स्पॉन्ज को हम लोग थ्री इक्वल लेयर्स में कट कर लेते हैं। आप लोगों को ये ध्यान रखना है कि आप जो नाइफ़ यूज़ करें वो नॉर्मल नाइफ़ नहीं है हमारा, हम लोगों ने बेकरी नाइफ़ या कटिंग नाइफ़ यूज़ किया हुआ है। इसको आपको तीन लेयर्स में इक्वली डिवाइड करना है। इसके बाद आपको क्या करना है, आ, ये डिवाइड होने के बाद आपको cake स्टैंड पे सिंगल जो अपना स्पॉन्ज का लेयर है उसको रखना है और उसके ऊपर शुगर सिरप अप्लाई करना है। आपको ये ध्यान रखना है कि शुगर सिरप ओवर नहीं होना चाहिए। ये आपको सिर्फ हम दिखाने के लिए कर रहे हैं, तो हम लोग इसमें वनीला क्रीम यूज़ कर रहे हैं फर्स्ट लेयर में। इसमें कोई हमने फिलिंग यूज़ नहीं किया। आप चाहें तो कोई भी फिलिंग, स्ट्रॉबेरी, ब्लूबेरी या फिर फ्रेश फ्रूट्स कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। हमने सिर्फ आपको केक आइसिंग दिखाने के लिए बनाया है ये वीडियो, तो हमने इसलिए इसमें कोई फिलिंग नहीं डाली है। सेकेंड लेयर स्पॉन्ज का देखिए हमने लगा दिया है, इसके ऊपर भी हम शुगर सिरप अप्लाई करेंगे। इसके बाद अब हम क्या करेंगे कि फिर से वनीला क्रीम अप्लाई करेंगे। ये vanilla cream basically non dairy whip cream है, ये डेयरी क्रीम नहीं है। इसको हमने विप किया हुआ है और आपको यूज़ किया। इसको हमने जो जो विपिंग की है वो मीडियम पीक पे की हुई है विपिंग। अब ये थर्ड लेयर भी लगा दी गई है और उसके ऊपर भी हम लोग स्प्रिंकल करेंगे शुगर सिरप। एक बार जो आपका ये शुगर सिरप स्प्रिंकल तीनों लेयर्स में इक्वली हो जाता है तो अब आपको cake को है साइड की एजेस उसकी कट करनी है। ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करती है अगर आपको केक आइसिंग प्रॉपर आपकी करना है, because sides में होता क्या है कि लेयर्स आफ्टर लाइक आइसिंग करने के बाद वो दिखने लग जाती हैं। तो आपको जो कटिंग नाइफ यूज़ करके तीनों लेयर्स को बराबर कट करना है। उसमें क्रीम भी आ जाता है, अपना स्पॉन्ज भी आ जाता है, ताकि वो बैलेंस बना रहे उसका cake का। और इसको हम लोग क्लीन करके साइड में हटा देंगे। आप जब भी cake स्टैंड पे अगर केक आइसिंग करते हैं तो ये ध्यान रखिए कि जब भी जिस जब एक प्रोसेस ख़त्म हो जाता है तो आप अपना cake स्टैंड को क्लीन कर लीजिए। उसको अच्छे से अगर आप क्लीन करेंगे तो आपको अच्छा प्रोडक्ट मिलेगा, because क्रम हो जाता है वो cake में आ जाता है। अब हम लोग ये जो कर रहे हैं वो क्रम कोटिंग कर रहे हैं। जो हम लोग जो स्पॉन्ज का जो क्रम होता है, छोटे छोटे बारीक बारीक जो टुकड़े हो जाते हैं वो क्रीम में मिक्सअप हो जाते हैं। उससे क्या होता है कि cake में फिनिशिंग नहीं आती है। तो बेसिकली हम क्या कर रहे हैं कि फर्स्ट लेयर ऑफ क्रीम की लगा रहे हैं ताकि क्रम जो हमारा वो पूरा कोट हो सके।
इसको आपको सिर्फ अप्लाई करना और इस क्रीम को दोबारा यूज़ नहीं करना है इसके अंदर। आप चाहें तो इस क्रीम को यूज़ कर सकते हैं, बट वो अंदर की लेयर्स के लिए, सेंटर के लिए, टॉपिंग के लिए यूज़ नहीं कर सकते। अब हमको क्या करना पड़ेगा, इसके बाद हमें ये चेक करना है कि हमारा जो है पूरा का पूरा cake वो एक सेंटर में है कि नहीं है। अगर आप सेंटर में cake रख दिया जब आपने, तो उसके बाद अब देखिए हमने सेकंड लेयर जो है व्हिप क्रीम का अप्लाई किया है। व्हिप क्रीम का हमने पहले ऊपर से लेवल टॉप किया हमने, टॉप मतलब जो अपना cake का सबसे ऊपर है उसको हमने लेवल किया है। उसके बाद हमने जो है साइड्स में क्रीम लगाया। साइड्स में जो क्रीम लगेगा थोड़ा मोटा लेयर में लगेगा, अप्रॉक्सीमेटली आप समझ लिए दो सेंटीमीटर कम से कम लेयर होगा। इसके बाद इसको प्रॉपरली आप रोटेट करिए। स्टैंड का रोटेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आप उसको प्रॉपरली घुमाएंगे और मतलब स्टैंड अगर क्लॉकवाइज में घूमेगा तो आपका नाइफ जो है एंटी क्लॉकवाइज में जाएगा, तो दोनों सेम डायरेक्शन में नहीं जाएंगे, ये ध्यान रखिएगा। अब देखिए अगर हमको हम चाहें तो साइड्स की जो है वो पैलेट नाइफ से भी कर सकते हैं, आप चाहें तो कोम भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें अलग-अलग आपकी डिपेंड करता है कि आपको कैसा design चाहिए, उस टाइप से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अब देखिए शेफ़ ने ऊपर टॉपिंग को क्लियर करने के लिए पैलेट नाइफ यूज़ किया है, बट उन्होंने क्या किया है कि cake स्टैंड को इतनी हाई स्पीड में रोटेट कर रहे हैं तो वो जो एक्सेस क्रीम है वो हमारा तुरंत बाहर निकल के आ जाता है। बस हमको वो एक्सेस क्रीम को है बाहर निकालना है। इसमें मेन जो है होता है इम्पोर्टेंट कि आपकी हैंड्स की स्टेबिलिटी। अगर आपका हैंड प्रॉपर है, स्टेबल है, तो आपको प्रॉपर जो है cake की फिनिशिंग मिलेगी। अगेन एक बार साइड से हम कोम से उसको क्लियर कर लेते हैं। देखिए अब हमारा जो है cake nearly nine ninety percent ready हो गया, लास्ट फिनिशिंग टच चल रहा है। तो ये नॉर्मल जो हम लोग cake बना रहे हैं ये vanilla cake ही बना रहे हैं। अगर आपको फॉर एग्जांपल किसी को आ, होता क्या है कि कुछ लोगों को केक्स में कोई फीलिंग पसंद नहीं आती है, कोई वो नहीं आता, तो उनको नॉर्मल vanilla cake पसंद आता है। तो जिन लोगों को vanilla cake खाने का शौक़ है तो उसको आप सिर्फ इतना ही cake बनाइए और आपको cake जो है vanilla cake बन जाएगा। आपको उसमें कुछ ऐड नहीं करना है, सिर्फ आपको व्हिप क्रीम और स्पॉन्ज ऐड करना है। आप लोगों को अगर हमारा वीडियो ये पसंद आता हो, आप रेगुलर देखते हो, तो please like share and subscribe ज़रूर करिए। चलिए अब हम इस इसी cake को अब हम लोग जो है ब्रेक करेंगे। ब्रेक इन द सेंस कि इसको ख़राब करेंगे और उसके बाद दोबारा से इसको अब हम डोम शेप में cake बनाएंगे। तो डोम शेप में बनाने के पहले हमने इसको ख़राब कर लिया। तो उसके बनाने के लिए बेसिकली सी डोम शेप बनाने के लिए आपको क्रीम थोड़ा ज़्यादा लगाना पड़ेगा और वो पहले आपको साइड से क्रीम लगाना पड़ेगा। उसका रीज़न क्या है कि अगर आपको स्पॉन्ज अगर आप और ऊपर से कवर करेंगे तो स्पॉन्ज क्या होता है, उसमें क्रम होता है और वो साइड्स के एजेस उसमें तुरंत दिखने लग जाता है। तो आपको करना क्या पड़ेगा, सिर्फ क्रीम से ही उसको शेप करना पड़ेगा डोम शेप में।
अब इसमें इम्पोर्टेंट, सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ है कि पैलेट नाइफ। कुछ लोग जो पैलेट नाइफ यूज़ करके कोशिश करते हैं कि उसको डोम शेप में बनाएं, बट वो पॉसिबल है एक हद तक, बट वो हंड्रेड परसेंट पॉसिबल नहीं है, because आपको कुछ भी प्लास्टिक का स्क्रैपर या वो यूज़ करना पड़ेगा। अब देखिए शेफ़ ने ऊपर से एक डोम कर दिया है, बट इसके बाद अब देखिए हमने एक जो हमारा गेम कार्ड्स होते हैं उसको हम लोग यूज़ कर रहे हैं इसके ऊपर। अब स्क्रैपर भी यूज़ कर सकते हैं जो बेंट हो जाए, है ना। अब इसको देखिए हम डोम शेप में कैसे कन्वर्ट कर रहे हैं। रोटेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। Cake स्टैंड एक लेफ्ट हैंड से तो आपका cake स्टैंड रोटेट होगा, राइट हैंड से। चलिए एक बार दोबारा से आपको दिखाते हैं कैसे हम लोग इसको डोम शेप में कन्वर्ट करते हैं। एक बार और थोड़ा सा क्रीम हम अप्लाई करेंगे ऊपर से साइड्स में और दोबारा से इसको डोम शेप में। आप ध्यान से देखिएगा कि कार्ड का मूवमेंट कैसा है। Cake स्टैंड का तो मूवमेंट क्लॉकवाइज है और कार्ड का जो मूवमेंट है एंटी क्लॉकवाइज है। अब देखिए कैसे जो आप कार्ड को देखेंगे ना तो वो धीरे धीरे जो है साइड्स में टिल्ट हो रहा है, मतलब उस कार्ड को ऐसे रोटेट किया है कि प्रॉपर हमको शेप मिल जाए, डोम शेप जो हमको चाहिए। देखिए कार्ड्स को नीचे से अगर आपको एजेस पतला करना है नीचे के, तो आप कार्ड को थोड़ा और बेंड कर दीजिए। कार्ड क्या होता है क्या है बेसिकली ये बेंड हो जाता है तो आपको ईजी हैंड्स मूव करने के लिए ईजी रहता है आपके लिए। देखिए हमारा बिल्कुल फिनिशिंग कितना बढ़िया आया हुआ है cake का। ये ऐसा लग रहा है कि एक लाइक मटके को हमने उल्टा कर दिया है इस टाइप से ये हमको दिख रहा है। अगर आपको और भी केक्स के आ, कुछ भी डिफरेंट डिज़ाइंस के cake के वीडियोस देखने हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, हम उसी कोशिश करेंगे कि वही आपको वीडियो दिखाएं। अब ये हमने जो किया है देखिए साइड्स में हम लोग design बना रहे हैं, मतलब मैंने आपको पहले भी स्टार्टिंग में बताया था वीडियो में हम डिफरेंट टाइप्स के design बनाएंगे। तो आप चाहें तो ये वाला design भी, design भी बना सकते हैं कार्ड को यूज़ करके। अब हम आ, क्या करेंगे, दूसरा design, उस design को हमने फिर से ख़राब कर दिया, अभी हम ये दूसरा design एक कार्ड से बनाएंगे। अब देखिए इसमें हम लोग फिर से उसको हम लोग डोम शेप में कन्वर्ट कर लेते हैं और इसके बाद हम लोग अब design क्रिएट करेंगे। तो design क्रिएट करने के लिए शेफ़ ने जो है जो हमारा ट्रफल भी बोल सकते हो आप, ये इसको चॉकलेट ग्लेज़ भी बोल सकते हो, ये ग्लेज़ हमने पाइपिंग बैग में फिल कर लिया है और इसको हम ऊपर से अप्लाई कर रहे हैं डोम शेप cake के ऊपर। इसको अप्लाई करने का यही रहता है कि पाइपिंग बैग में आपका एक तो स्मूथ टेक्सचर मिलता है और इवनली अप्लाई हो जाता है। अगर आप डायरेक्ट अप्लाई करेंगे cake के ऊपर तो क्या होगा, कहीं अगर ग्लेज़ ज़्यादा चला जाएगा, कहीं कम चला जाएगा, because cream अभी बिल्कुल सॉफ्ट है, हमने फ्रीज़ नहीं किया है cake. अगर हम फ्रीज़ कर देते हैं तो एक बार को वो चल जाता है कि आप ऊपर से अप्लाई करें, बट इस कंडीशन में जब आप फ्रेश यूज़ कर रहे हो तो आप उसको पाइपिंग बैग से ही डालिए ऊपर cake के ऊपर। देखिए कितना अच्छा शाइनिंग ग्लेज़ आया हुआ है।
अब शेफ़ ने एक अब उसी प्लास्टिक कार्ड को एक लीफ के शेप में कट किया हुआ है, इन द सेंस की लाइक जो हमारी आ, आप उसको पेंसिल बोलेंगे उस शेप में कट किया हुआ है। देन उसी से शेफ design बना रहे हैं। ये कितना अच्छा लीफ का लुक एक आ रहा है लीव्स का। बिकॉज इसका रीज़न ये है कि नीचे तो वनीला है, ऊपर आपका चॉकलेट ग्लेज है, तो अब थोड़ा सा जब आप प्रेस करते हो तो आपको एक डिफरेंट design मिल के आता है। देखिए कितना अच्छा लग रहा है ये cake. चलिए अब हम इसको थोड़ा सा ग्लेज और डालते हैं और एक और design बनाते हैं ऊपर से। अब हम इसको पूरा कवर कर लेंगे। सेम मैंने जो पहले बताया था आपको पाइपिंग से उसको पूरा करना है एंड कार्ड यूज़ करके आपको बिल्कुल हल्के हाथ से आपको पूरे पे अप्लाई कर देना है। देखिए आपको अगर ध्यान से देखेंगे तो अंदर का क्रीम भी नज़र आ रहा है, इतना हमने पतला एक लेयर ग्लेज का चढ़ाया हुआ ऊपर से। तो आपको ग्लेज चढ़ाना बहुत, मतलब अगर आपका हाथ स्टेबल नहीं है तो थो, थोड़ा दिक्कत आएगा, बट वो भी सॉल्व हो सकता है अगर आप रेगुलर प्रैक्टिस करते हो तो। अब देखिए सेम हम लोग पहले टाइम को सिर्फ डिप करते हैं देन उठा लेते हैं, डिप करते हैं देन उठा लेते हैं। इससे बेसिकली होता क्या है, ग्लेज तो अभी लिक्विड फॉर्म में ही है और जो हमारा अंदर का क्रीम है वो बाहर निकल के आ जाता है, तो एक मार्बल लुक मिलता है। तो ये मेक मार्बल इफेक्ट आपको cake बनता है। अगर आपको और भी जैसे कि इसमें चाहें तो डिफरेंट टाइप्स के मार्बल इफेक्ट आप कर सकते हैं, आप सिंगल नोज़ल से भी मार्बल इफेक्ट कर सकते हैं। तो बेसिकली cake बनाने में सिर्फ प्रैक्टिस का ही इम्पोर्टेंट, जितने आप ज़्यादा केक्स बनाएंगे उतने आपका हाथ और खुलेगा और आप नए नए टाइप्स के cake बना पाएंगे। तो अभी अब शेफ़ ने इस पर थोड़ा सा हमारा कलर्ड बॉल्स हैं वो स्प्रिंकल कर रहे हैं। इसमें क्या होगा, कलर बॉल डालने से थोड़ा सा इफेक्ट अच्छा आ जाएगा और आपको देखने में अच्छा लगेगा। अगर आपको और भी वीडियोस देखने हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। हमारे चैनल को लाइक सब्स शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। देखिए रोटेशन बहुत अच्छा होता है, रोटेशन ही सबसे इम्पोर्टेंट है। चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो हम लोग यहीं पर ही ख़त्म करते हैं। अगर आपको और भी वीडियोस देखने हैं तो प्लीज़ जो मैंने आपको बताया था प्लीज़ वो कमेंट ज़रूर करिएगा। And thank you very much for watching the video. Thank you.